आप सबी का स्वागत करता हूँ आज के इस नए वीडियो में आज के इस वीडियो में आप सबी के लिए लेकर रहा हैं बहुत ही इंट्रस्टिंग और बहुत ही इंट्रस्टिंग ट्रिक जिसके हल्प से आप अपने PC में अपने इंटरनेट स्पीड को 50-60% तक इंक्रीज कर पाएंगे सो गाइस बिफोर स्टार्टिंग दी वीडियो लेट में इंट्रीश मासेल्फ इस निखील एंड यूट्रस्टिंग यूट्यूब चैनल सबसे पहले आपको क्या करना अपने PC में इंटरनेक्ट को कनेक्ट कर लेना चाहे तो आप इसे कनेक्ट कर भी सकता है या पिर नहीं से आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा बट मैं इसे अल्रेटी कर चुक्त करनेक्ट करने के बाद गयाद सिंप्ली आपको अपने PC में जो है रन को ओपन कर लेना रन को ओपन करने लिए आप स्टार्ट बटन के तुरू भी ओपन कर सकते या फिर आप स्टा विंडो बटन प्लस आपको आर प्रेस करना उसके साथ आपका जो रन है ओपन हो जाएगा ओपन होने के बाद सिंप्ली आपको सर्च करना है जीपी इडिट.msc और सिंप्ली आपको उसके बाद ओके पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद आपको परमिशन देगा नेट्वर्क पे q lin कने के बाद आपको आपको फान करना है प्रयवेज ने नेवल करने को चेक्षन ल स्कुन ह reflecting on अगर कि अबंदें नार्फी इसे इनेबल कर देना और बाद बाड मिध को जिरों करके अप्लाई कर देना हैа बाध करने के बाद आपको सभी प्रोग्राम को क्लोज करने के बाद आपको अपने PC को रिस्टार्ट करने को उसके बाद restart करने के बाद simply guys आप अपने PC में इंटरनेट को connect किजिए और connect करने के बाद guys आप देखेंगे आपका जो PC हो डब जैसे कि आपने देखा हमने कितने easily तरीके सुझे हो है अपने PC में इंटरनेट speed को increase किया अब guys बात कर लेते हैं हम अपने mobile में downloading speed को कैसे increase कर सकते हैं तो guys आपको इसके लिए 2-3 steps को follow करना है उसके बाद guys आप अपने mobile में 30-40% तक जो है downloading speed को increase कर सकते हैं तो guys करना किया आपको simply अपने mobile में play story या फिर chrome browser को open कर लेना है और वहाँ से idm को download करकर install कर लेना है idm का मतलब होता है internet downloading manager जिया guys इसका नाम है downloading manager जो की आपको आपके downloading को speed करने के लिए help करता है increase करने के लिए help करता है तो guys कैसा लगा आपको ये trick ये video comment box में comment करके जरूर बताएगा तो guys आज के लिए इतना है मिलते अगली वीडियो में एक ने tips and tricks के साथ Thank you guys